आज बात करेंगे हम लोन तुरंत कैसे कैसे ले लें, क्या करें जो हमारे को फटाक से लोन मिल जाए। और आप सोच रहे हो कि पीछे हमने ये फर्जी मूवी का ऐसा क्यों लगा रखा है। इस मूवी का एक डायलॉग था, ये दोनों नशे में धुत होकर के शाहिद कपूर कहता है कि मिडिल क्लास और इज्जत, ये दोनों ना बहुत बड़ी अपोजिट चीज है। इज्जत कभी मिडिल मिडिल क्लास अफोर्ड ही नहीं कर सकता, और इतनी महंगी चीज है मतलब इज्जत, और इसे अफोर्ड करने के लिए एक मिडिल क्लास लोन का सहारा लेता है। अगर मैं लोन का सहारा ले लूं तो मेरे को इज्जत मिलने लग जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, इसी मूवी में डायलॉग है कि एक आदमी की जब नौकरी चाकरी लगती है तो वो बाइक लेने के लिए लोन लेता है। कुछ समय बाद जब उसका प्रमोशन हो जाता है फिर वो कार लेने के लिए लोन लेता है। कुछ समय बाद थोड़ा समय और हो जाता है फिर वो शादी के लिए भी लोन लेता है। शादी के बाद अगर स्विट्जरलैंड जैसी घूम जगह घूमने का डिमांड हो गया तो उसके लिए एक ट्रैवल लोन लेता है। कुछ समय बाद वो कार लोन भी लेता है। आगे चल के वो घर खरीदने के लिए होम लोन भी लेता है। बच्चे बच्चे हो गए और बच्चे के बड़े होने के बाद उसकी पढ़ाई के लिए वो एजुकेशन लोन भी लेता है। तो मिडिल क्लास की पूरी जिंदगी, मिडिल क्लास का मतलब मैं अपनी बात कर रहा हूं, मैं अपनी और आप अगर हैं तो मैं तो हूं, तो हमें हमारे मिडिल क्लास की पूरी जिंदगी लोन के इर्द गिर्द घूमती रहती है। कुल मिला के ये बात करें कि मिडिल क्लास का सिनोनिम है लोन, या फिर लोन का सिनोनिम है मिडिल क्लास, तो कहना गलत नहीं होगा। बात मानते हैं ना मेरी? अच्छा, अब जब लोन की बात कर रहे हैं तो एक चीज आप देखते होंगे कि कई बार ये होता है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको लोन तुरंत मिल जाता है, लेकिन कुछ लोगों को लोन नहीं मिल पाता, दो लोगों की इनकम सेम होने के बावजूद। आपने देखा होगा किसी की सैलरी पच्चीस हजार है, दो लोगों की सैलरी पच्चीस हजार है, उसी पच्चीस हजार होने के बावजूद एक आदमी को ये लोन मिल जाता है फटाक से, दूसरे का लोन रिजेक्ट हो जाता है। क्यों? वो सब भी बात करेंगे आज। पहले तो थोड़ा लोन का गणित मैं समझाता हूं आपको। मैं अगर आपसे ये पूछूं कि क्या आप मिडिल क्लास हो या लोअर क्लास हो, तो मुझे पता है हम में से मैक्सिमम लोग ये कहेंगे कि मैं मिडिल क्लास हूं, है ना, फटाक से हम कह देते हैं। क्या पैरामीटर है मिडिल क्लास का और लोअर क्लास का? चलो हम हायर क्लास तो नहीं है, हम तो रिच क्लास नहीं है, हम मिडिल क्लास की बात करते हैं। मिडिल क्लास और लोअर क्लास होने का क्या पैरामीटर है? डेटा के अकॉर्डिंग ये है कि अगर आपकी पैंतीस हजार रुपए पर मंथ की सैलरी है और आप मेट्रो सिटीज में रहते हैं, यानी कि दिल्ली, मुंबई, पुणे, महाराष्ट्र जैसी शहर में, मुंबई जैसे शहरों में रहते हैं, और पैंतीस हजार रुपए आपकी इनकम है, तो आप मिडिल क्लास है। उससे नीचे फिर आप लोअर क्लास है, ठीक है। लेकिन एक चीज समझिएगा, एक तो मेट्रो सिटीज की मैं बात कर रहा हूं, प्लस छोटे शहर जैसे लखनऊ हो गए, पटना हो गया, इन सब शहरों के लिए तैंतीस हजार बत्तीस हजार रुपए डिसाइड किया गया है, डेटा कहता है। तो हम उसी के इर्द गिर्द जरा बात करते हैं। लेकिन एक चीज समझिएगा पैंतीस हजार रुपये पर मंथ पर अर्निंग पर पर्सन है, पर फैमिली नहीं है। होता क्या है हमारे यहाँ पे, अब जैसे यूएस वगैरह का आप कल्चर देखो तो घर में चार लोग हैं तो चारों लोग कमाते हैं, है ना। लेकिन हमारे यहाँ पे ऐसा नहीं होता। हम एक संस्कारी फैमिली, भारतीय संस्कृति, महिलाओं को कैसे बाहर जाने दे भैया, वो तो घर में ही रहेंगी, तो मर्द ही बाहर जाके काम करेंगे। बच्चे भी छोटे हैं, पहले उनका पढ़ाई पूरा होना चाहिए, पढ़ाई जब तक पूरी नहीं हुई तो उनका कमाई का कोई काम नहीं होना चाहिए। सोच भी बुरी है अगर कमाई का सोच लिया तो। ये हमारी धारणा होती है हम मिडिल क्लास वालों की। ऐसे में क्या होता है कि एक आदमी जब पैंतीस हजार रुपये पर मंथ कमा रहा है, उसकी बीवी भी है, दो बच्चे भी हैं, और अगर माँ बाप भी हैं, मैं चार ही आदमी मानता हूं, घर में अगर चार लोग खाने वाले हैं, एक कमाने वाला है, तो पर हेड कितनी इनकम हो गई? लगभग आठ हजार के आसपास आ गया। तो वो आदमी जो अपने आप को मिडिल क्लास मान रहा है कि मैं पैंतीस हजार रुपये महीना कमा रहा हूं और घर में चार लोग हैं, तो असल में वो मिडिल क्लास रहा नहीं, वो पुअर क्लास में आ चुका है, क्योंकि पर हेड की इनकम तो भैया आठ हजार रुपए के आसपास आ गई। मानो ना मानो, बात तो यही है, सच है। अब वहीं एक आदमी जो गर्व से अपने आप को पुअर क्लास कह देता है, आप देखें, आप जिस भी ऑफिस में नौकरी चाकरी करते हैं, ऑफिस के बाहर निकलें तो कोई ठेले वाला होगा, कोई रिक्शे वाला होगा, या कोई झोपड़ी झुग्गी झोपड़ी में चाय बना रहा होगा। आप उससे अगर पूछें कि वो मिडिल क्लास है या पुअर क्लास है, वो खुलेआम गर्व से कहेगा मैं पुअर क्लास हूं, पुअर क्लास हूं भैया, हम तो गरीब आदमी है। वो ये लाइन चुप बोलने से कभी नहीं चुकेगा, हम तो गरीब आदमी है भैया। लेकिन हम जैसे लोग, पढ़े लिखे लोग, अच्छी जगह जो नौकरी कर रहे हैं, हमारे मुंह से कभी नहीं निकलता कि हम पुअर क्लास में हैं, हम लोअर क्लास में हैं, हम मिडिल क्लास हैं, ये बोल सकते हैं। वो आदमी खुल के कहेगा कि हम लोअर क्लास में हैं, लेकिन उस लोअर क्लास की हकीकत आप जानोगे? वो आदमी जो चाय बेच रहा है ना, उसका अगर हम सब कुछ प्रॉफिट वॉफिट सब हिसाब लगा के अगर माने कि बीस पच्चीस हजार रुपये महीना कमा रहा है वो, तो आप कहोगे उसके घर के इनकम बीस हजार रुपये ना ना, उसकी वाइफ भी कहीं बर्तन मांजती है, वो पंद्रह बीस हजार रुपये वो भी कमाती है। घर में अगर उसकी बेटी है तो वो भी कहीं बर्तन मांजने जाती है, काम वाम कुछ कुछ करती है, वो भी पंद्रह बीस हजार रुपये महीना कमाती है। घर में अगर बेटा है तो वो भी बीस पच्चीस हजार की कहीं नौकरी अगर कुछ कुछ कर रहा होगा। कुल मिला के अगर उसके घर में चार लोग हैं तो आप देखेंगे उसके परिवार की इनकम लगभग सत्तर पचहत्तर हजार रुपये चली जाएगी। तो आप बताओ, वो गरीब या हम जैसे पढ़े लिखे लोग गरीब? समझ आया ना? मिडिल क्लास और लोअर क्लास, यानी कि हमने जो एक परसेप्शन बना रखा है कि हमारी इतनी इनकम है, उतनी इनकम है नहीं, क्योंकि पर हेड इनकम को आपको समझना पड़ेगा कि आपके कमाने वाले कितने हैं और खाने वाले कितने हैं। ठीक है, तो चार फैमिली है तो आठ हजार पर पर्सन, जैसा मैंने बताया आपको। अब समझिएगा, ये हालात मैंने आपको समझा दिया। अब इस हालात के बाद लोन हमारे को लेना है कि नहीं लेना है, लोन कैसे कैसे होते हैं पहले ये समझ लीजिए, फिर लोन कैसे मिलेगा तुरंत हम उस पर ही बात करेंगे। सबसे पहले समझिए सर, दो तरह के लोन होते हैं। एक होता है बैड लोन, जिसको बुरा लोन हम कहते हैं, दूसरा होता है एक अच्छा लोन। बैड लोन हम किसको कहते हैं? ऐसा कोई भी लोन जिसकी ईएमआई आपकी सैलरी के 40% से ज्यादा है, वो आपके लिए खराब लोन है। समझाता हूं, मान लो आपकी सैलरी एक लाख रुपए है और एक लाख रुपए में चालीस हजार रुपए से ज्यादा अगर आपकी ईएमआई जा रही है, वो आपके लिए सिरदर्द है, वो आपके सुकून छीन लेगा, वो वो आपको परेशान करेगा। ऐसा लोन खराब लोन है, चाहे किसी भी पर्पस के लिए हो। कुछ एक्सट्रीम पर्पस अलग होते हैं, बात करेंगे हम, लेकिन नॉर्मली ऐसा लोन खराब है अगर चालीस परसेंट से ज्यादा आपकी ईएमआई जा रही है तो। दूसरा, पर्सनल प्लीजर के लिए लोन लिया गया, इमोशनल सेटिस्फैक्शन के लिए कोई लोन लिया गया। कई बार तो हम लोग ताव में आ जाते हैं ना, तुझे क्या पता मेरे पास आज छोटा फोन है, मैं भी ईएमआई, मैं भी आईफोन ले सकता हूँ, तुझे क्या पता। गए फटाक से जाकर के ईएमआई पे आईफोन उठा के ले दे, कल जाके उसको दिखा दिया, अरे देख तेरा भाई आईफोन ले, ले आया, तुझे क्या लग रहा था औकात नहीं है मेरी, देख आज आईफोन लेके आया हूं। लेकिन वो ईएमआई पे। पर्सनल प्लीजर, इमोशनल सेटिस्फैक्शन, ऐसे कोई भी कारण के लिए अगर कोई भी लोन लिया गया है वो खराब लोन है। आज आपने खुशी खरीद ली उस पैसे को देकर के, लेकिन कल आपके सिर का दर्द गम फ्री में आएगा। पैसे का देखो एक चक्रव्यूह होता है, पैसे के इस चक्रव्यूह में आपका पैसा कमाना आता है। ज्यादातर लोग इस चक्रव्यूह में मालूम क्यों फंसे हुए हैं, उनको सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाना आता है। अब ऐसा आप समझिए कि अभिमन्यु जो चक्रव्यूह में घुसा था ना, वो चक्रव्यूह में घुस तो गया, मार काट मचा तो दिया उसने, लेकिन उसको निकलना नहीं आता था। क्या हुआ? मारा गया उसी चक्रव्यूह में। पैसे का चक्रव्यूह क्या कहता है कि हम पैसा कमाएं, उस पैसे को बचाएं, पैसे को बचा के इन्वेस्ट करें, और फिर इन्वेस्ट करके जो सुकून वाली चीजें होती हैं, जो खुशी वाली चीजें होती हैं, घूमना फिरना, हम अपनी जिंदगी में जो करना चाहते हैं जिससे हमारे को मजा आता है, वो काम करें। ये तीन चार स्टेजेस होते हैं। लेकिन ज्यादातर लोग, ज्यादातर आदमी क्या होता है, पैसे कमाना, यहीं पे उसका खेल खत्म हो जाता है। कब तक कमाना? जब तक जिंदगी है। वो बचाना उसमें भी नहीं जा पाता। कुछ लोग उसमें से बचाने वाले फेज में जा पाते हैं, लेकिन उसमें से भी बहुत कम लोग इन्वेस्ट करने वाले फेज में जा पाते हैं, लेकिन उसमें से भी बहुत कम लोग जिंदगी को जीने वाले फेज में जा पाते हैं। लेकिन मैक्सिमम लोग पैसे कमाने के चक्रव्यूह में फंसे रहते हैं, है ना। तो उस चक्रव्यूह में ही ये चीजें हमारे साथ कई बार होती हैं। इमोशनल सेटिस्फैक्शन के लिए लोन, वो बहुत बुरा लोन है। उसके बाद व्हीकल लोन, बाइक खरीदने के लिए, गाड़ी खरीदने के लिए। यहां मैंने देखो लिखा है डिपेंड्स ऑन यूसेज, किस पर्पस के लिए वो लोन लिया, लोन लिया जा रहा है।
हर बाइक का लोन गलत नहीं है, हर कार का लोन गलत नहीं है, लेकिन मैक्सिमम गलत है। पूछो कैसे। अब मान लो कोई सेल्समैन है, अब सेल्समैन है वो, अब सेल्स का प्रोफेशन क्या होता है, आपको लोगों के सामने प्रेजेंटेबल रहना पड़ता है, आपको अच्छा दिखना हो, जरूरी होता है, अच्छे कपड़े, अच्छी बातें, अच्छा अटायर। अगर आप कहीं जा रहे हो, किसी वीआईपी क्लाइंट से मिलने जा रहे हो तो गाड़ी वाड़ी हो तो बहुत अच्छा है, इंप्रेशन अच्छा बनता है और आपके सेल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ऐसे में मान लो आप एक सेल्स पर्सन हो और आपको 8-10 लाख रुपए की गाड़ी चाहिए लोन पर, क्योंकि वैसे पैसे नहीं है भैया, सेल्समैन है, लेकिन अगर गाड़ी होगी तो मैं जिस वीआईपी क्लाइंट्स के पास मिलने जाता हूं, अपना माल बेचने जाता हूं, वो वीआईपी क्लाइंट मुझे अच्छा समझेगा, एंटरटेन करेगा, समय देगा, मेरे साथ बैठेगा, मेरी बात सुनेगा और मेरे से माल खरीदेगा। तो ऐसी स्थिति में वो कार लोन बुरा नहीं है, क्योंकि वो आपकी इनकम को बढ़ाने का काम करेगा। लेकिन मैक्सिमम लोग कार लोन किस लिए लेते हैं कि अब तो सैलरी बढ़ गई है, अब थोड़ा ज्यादा बचने लग गया है, आप कार ले ही लेते हैं। या फिर इसने भी कार लिया, उसने भी कार लिया, उसने भी कार लिया, मेरे पास कार कैसे ना हो। या फिर हमारे खानदान में चाचा के लड़के ने कार ले लिया, हम कैसे ना लें। मैक्सिमम रीजंस यही होते हैं, ये खराब लोन है। उसके बाद आता है होम लोन। अब आप कहोगे होम लोन तो बहुत बढ़िया लोन है भैया, ये तो इन्वेस्टमेंट है। हर चीज के पहलू होते हैं, इसके भी पहलू हैं। आप अगर 20, 22 साल, 23 साल, 25 साल की एज के अंदर अंदर होम लोन ले लेते हो तो मैं कहूंगा अगेन ये एक चक्रव्यूह है जिसमें फंस गए पूरी जिंदगी नहीं निकल पाओगे, क्योंकि एक होम लोन कम से कम 20 साल के लिए आएगा वो, तो 20 साल का मतलब आपकी आपकी आधी जिंदगी लेके गया वो। अर्ली एज में जब आप होम लोन ले लेते हो, शुरुआती एज में जब आप होम होम लोन ले लेते हो, तो आपका मैक्सिमम खर्चा उस ईएमआई को पूरा करने में जा रहा होता है, मैक्सिमम इनकम उस ईएमआई में जा रही होती है। जिंदगी में कल को कुछ बड़ा करना हो जिसके लिए थोड़ा एक्स्ट्रा पैसे की जरूरत है, एक्स्ट्रा फंड की जरूरत है, वो नहीं होगा आपके पास, क्योंकि आपकी ईएमआई फिक्स है। कल को मन हुआ कि जॉब चेंज करना है, यहां से वहां जाना है, या कुछ अपना शुरू करना है, कोई रिस्क लेना है बड़ा, आप नहीं ले पाओगे क्योंकि माइंडसेट आपका तैयार नहीं है, आप डरे हुए रहोगे क्योंकि एक बड़ा ईएमआई फिक्स है। ऐसे में अर्ली स्टेज में होम लोन बहुत बुरा है, ठीक है। कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए सबसे ज्यादा आज के टाइम में लोन तो इसी के लिए लिया जाता है, इलेक्ट्रॉनिक्स, घूमने फिरने के लिए लोन। आप शौक पूरा ना करें, शौक पूरा नहीं करेंगे तो जिंदगी क्या जीने का क्या मजा। अरे शौक पूरा कर लो, लेकिन पहले औकात तो बना लो, पहले पैसे तो कमा लो। घूमना बुरा नहीं है, लेकिन घूमने की औकात होनी चाहिए, और औकात नहीं है तो घूमने पे ध्यान मत लगाओ, पैसे कमाने पे ध्यान लगाओ। हाँ, जिस दिन पैसे कमा लो उस दिन घूमो, लेकिन लोन लेकर के घूमना फिरना, बाप रे बाप, ये तो पाप है। रीपेमेंट्स गेट्स डिफिकल्ट। कई बार आप देखते होगे नई नई गाड़ियां, दो दिन आप OLX पे देखो या जो रीसेल करते हैं गाड़ियां, आप उनके पास देखो, आपको दिखेगी गाड़ी है भैया एक महीने पुरानी गाड़ी है, सेल पर है, पंद्रह दिन पुरानी गाड़ी सेल पर है, दो महीने पुरानी गाड़ी सेल पर है। क्या होता है, आदमी ने जोश जोश में डाउन पेमेंट दे करके गाड़ी उठा तो लिया, लेकिन कुछ टाइम बाद उसको एहसास हो गया इसकी ईएमआई देने की मेरी औकात नहीं है। क्या होगा फिर, गाड़ी उठा के ले जाएंगे, फिर आपको किसी को बेचना पड़ेगा। सर एक ऐसा लोन जिसके रीपेमेंट करने की आपकी औकात नहीं है, कल का बिना सोचे आपने वो लोन ले लिया, फिर वो परेशान करेगा, ऐसा बैड लोन होता होता है वो। अगला गुड लोन। अब अच्छा लोन कौन सा है? कोई भी ऐसा लोन जिसकी ईएमआई आपकी सैलरी से, आपकी सैलरी का चालीस परसेंट से कम है। वही एग्जांपल, अगर एक लाख सैलरी है तो चालीस हजार से कम कम की अगर ईएमआई है तो वो अच्छा लोन है, आप उसको मैनेज कर लेंगे। हाँ, अगेन बाकी के जो टाइप्स हमने बोले उन टाइप्स के लिए भी वो ना हो। इनकम ग्रोथ, अब जैसे सेल्स पर्सन वाला मैंने पहले एग्जांपल दे दिया, यहां देना चाहिए था, ठीक है। जैसे मैंने क्या बोला उसमें कि कोई सेल्स पर्सन है, उसको गाड़ी चाहिए क्योंकि उसके गाड़ी की वजह से उसकी सेल्स बढ़ सकती है, तो वो इनकम ग्रोथ का काम करेगा उसका, तो ऐसा लोन अच्छा लोन है, ठीक। अब कोई गाड़ी ले रहा है, उसको ओला में चलवाना है, तो ओला में चलवाने की वजह से उसको एक्स्ट्रा इनकम आएगी, तो वो एक अच्छा लोन है, ठीक। बाइक ले रहा है, वो स्विगी जोमेटो वालों को दे रहा है, लोन लेकर के भले लिया, लेकिन वहां से इनकम आ रही है, वो एक अच्छा लोन है। कोई भी ऐसा लोन जो आपकी इनकम को बढ़ाने का काम कर रहा है वो अच्छा लोन है, लेकिन कोई भी जो इनकम को चूस के लेके जा रहा है वो बुरा लोन है। अगला बिजनेस ग्रोथ, धंधे को बढ़ाने के लिए लोन चाहिए। भैया दो दो लाख करोड़ के लोन लेते हैं ये अंबानी लोग एक नया स्टार्टअप करने के लिए, वो अच्छा लोन है, पूरी दुनिया लेती है। लोन के बिना आप जो प्रॉपर्टी मार्केट देखते हो, इतनी ऊंची ऊंची बिल्डिंगें बनती है, इतना बड़ा बड़ा अंपायर, इतनी बड़ी बड़ी सोसाइटी टाउनशिप डेवलप कर दी जाती है, ये सब बिना लोन के पॉसिबल ही नहीं है। कोई भी ऐसा बिल्डर आप देखो जिसने बड़ा बड़ा सोसाइटी या कुछ बनाया है, बिना लोन के नहीं बनता, सब लोन लेते हैं। तो ये लोन अच्छा है क्योंकि धंधे को बनाने के लिए लोन लिया जा रहा है। एसेट क्रिएशन, कोई एसेट क्रिएट करना है, मान लो हमारे को कोई ऐसा प्लॉट हाथ लग गया, भैया ये प्लॉट मिल रहा है और इस प्लॉट की कीमत मुझे पता है कि पांच साल में डबल हो जाएगी या ट्रिपल हो जाएगी, तो मैं ऐसे प्लॉट को लेने के लिए भले मुझे पर्सनल लोन लेना पड़े बारह परसेंट पे, लेकिन मुझे देख रहा है कि पांच साल में डबल हो जाएगा, ये तीन साल में डबल हो जाएगा, तो बारह परसेंट पे लेने में दिक्कत नहीं है, ले लो तीन साल में जब आपको इतना ही पता है कि वो डबल होना ही होना है तो ठीक है। एसेट बनाने के लिए लोन लेना बुरा नहीं है, लेकिन हाँ मैक्सिमम टाइम में ऐसा होता नहीं है, क्योंकि सारा खेल प्रॉपर्टी का मैंने एग्जांपल दे दिया था, ऐसा नहीं कि प्रॉपर्टी जाकर खरीद लेना, हर प्रॉपर्टी ऐसी नहीं होती है, प्रॉपर्टी में भी लोकेशन देखना जरूरी है आपको। Real education, not not academics. अब लोग कहते हैं कि हायर एजुकेशन के लिए लोन लेना अच्छा है, मैं नहीं मानता इस बात को, मेरा पर्सनल पर्सपेक्टिव है ये, लेकिन मैक्सिमम लोगों का अलग हो सकता है। बीटेक कर रखा है, उसको एमबीए करने के लिए लोन चाहिए, सर बीटेक करके भी उतनी सैलरी मिलेगी, एमबीए कर लोगे दो चार हजार और बढ़ जाएगा सैलरी, लेकिन उसके लिए लाखों का लोन मेरे लिए वर्थ नहीं है। ये मैं कह रहा हूं, ये मेरा पर्सपेक्टिव है, बाकियों का अलग हो सकता है। एकेडमिक्स के लिए लोन मुझे नहीं समझ आता। मैं कहता हूं रियल एजुकेशन, जो आजकल के डिमांड एजुकेशन है, जिस चीज का, जिस चीज की पढ़ाई करके आपकी पै-, आपका पैसा बन सकता है, आगे बढ़ सकते हो, वो एजुकेशन के लिए लोन लेना वर्थ है, बिल्कुल वर्थ है, उसके लिए तो लेना चाहिए, क्योंकि वो वाला एजुकेशन एक ऐसा इन्वेस्टमेंट है, मुझे लगता है दुनिया का कोई स्टॉक मार्केट, दुनिया का कोई प्रॉपर्टी, दुनिया का कोई म्यूचुअल फंड उतना रिटर्न नहीं दे सकता जो आपकी रियल एजुकेशन पे लगाया गया पैसा आपको दे सकता है, तो वो वर्थ है। इजी रीपेमेंट, एक ऐसा लोन जिसका आप रीपेमेंट आसानी से कर पाओ। कल को अगर गाड़ी ले भी लिए तो ऐसा ना नौबत आ जाए कि बेचने की जरूरत पड़े या बैंक उठा करके ले जाए। ठीक। अब why some gets loan but कुछ लोगों का रिजेक्ट हो जाता है। शुरुआत में मैंने जैसे एग्जांपल दिया था, दो लोग हैं, दोनों की सेम सैलरी है, लेकिन एक का लोन रिजेक्ट हो जाता है और दूसरे को मिल जाता है। कारण क्या है? कारण है सर Credit Score. ये एक नया टर्म हो सकता है बहुत सारे लोगों के लिए होता हो सकता हो, लेकिन समझाता हूं क्या होता है Credit Score. देखो Credit Score kya hota hai, हम लोग जब स्कूल से निकलते हैं ना, दसवीं क्लास पास आउट करते थे, आप पता नहीं होता है कि नहीं होता है, लेकिन हमारे टाइम में तो होता था, तो हमारे को प्रिंसिपल का साइन किया हुआ कैरेक्टर सर्टिफिकेट मिलता था कि इस लड़के का, इस आदमी का, इस बच्चे का कैरेक्टर कैसा है। उसमें लिखा होता था कैरेक्टर भैया बढ़िया है, सब बढ़िया है, तो आगे कॉलेज में एडमिशन मिलने में दिक्कत नहीं होती थी। लेकिन कुछ लड़के क्रिमिनल बदमाश टाइप लड़के हैं जो हमेशा गड़बड़ काम करते रहते हैं, तो उसका कैरेक्टर सर्टिफिकेट खराब प्रिंसिपल दे देता था, तो उसको फिर आगे कॉलेज में एडमिशन मिलने में दिक्कत होती थी। cibil score भी एक ऐसा ही कैरेक्टर सर्टिफिकेट है जो किसी स्कूल के द्वारा नहीं दिया जाता, किसी बैंक के द्वारा नहीं दिया जाता, ये आपको दिया जाता है क्रेडिट ब्यूरो एजेंसी के द्वारा। ये क्या है, अगेन ये नया टर्म होगा, समझाता हूं, घबराना नहीं, सब आसान से समझाता हूं। ये एजेंसी आपको देती है। अब कहोगे हमने तो आज तक कभी लिया ही नहीं, मैंने भी नहीं लिया, किसी को लेने की जरूरत नहीं पड़ती है, ये मिलता है अपने आप। अब मुझे कैसे पता चलेगा मेरा स्कोर कहां है, मेरा ये फाइनेंशियल कैरेक्टर सर्टिफिकेट किधर है भैया, कहां से मिलेगा, और वो अच्छा है या बुरा है कैसे पता चलेगा, सब समझाता हूं। फिलहाल इतना समझ में आ गया। क्रेडिट ब्यूरो एजेंसी जो कि आरबीआई के द्वारा ऑथराइज्ड होती है, ये वो आपका फाइनेंशियल कैरेक्टर सर्टिफिकेट देती है। कहां मिलेगा, कैसे मिलेगा, मेरा कितना है, आपका कितना है, सब बताता हूं। Credit score, credit bureau agency, Bharat में ना तीन बेसिकली क्रेडिट ब्यूरो एजेंसी हैं, तीन या चार हैं शायद, हाँ चार हैं। Credit information bureau India limited, CIBIL इसी को कहते हैं, जो आपने अब तक हो सकता है सुना भी हो, cibil score सुना होगा ना। cibil score बेसिकली वर्ड नहीं होता, वर्ड Credit Score होता है। सिबिल तो एक ऑर्गेनाइजेशन है।
एक्सपेरियन है, ये इक्विफैक्स है, C R F high Mac high mark है, लेकिन इन सब का नहीं, हम ज्यादातर ये सिबिल की ही बात करते हैं, इन्हीं का देखते हैं, ठीक है। अब ये जो स्कोर होता है ये कुछ नंबर्स में होता है। ये आपको नंबर मिलेगा 300 से लेकर के 900 तक का नंबर हर इंडिविजुअल आदमी का होता है। हर इंडिविजुअल आदमी की रेटिंग दी गई है इन एजेंसी के द्वारा। कहां मिलेगा, कैसे मिलेगा, समझाऊंगा, सुन, रुको, पहले पहले नंबर का मतलब समझ लो। किसी की रेटिंग अगर 300 से 550 के बीच दी गई है तो मतलब उसका Credit Score खराब है, उसको कभी भी कोई भी लोन नहीं देगा। वो जहां भी लोन लेने जाएगा उसको चप्पल जूता मार करके भगा दिया जाएगा और उल्टा उसके पास जो पैसे हो सकता है छीन छान लिया जाए, ये भी हो सकता है। मजाक कर रहा हूं, ऐसा नहीं होता, लेकिन पुअर अगर है तो आपको भैया कोई एंटरटेन नहीं करने वाला, हर जगह लफाड़ी की तरह आपको ट्रीट किया जाएगा। एवरेज अगर है तो उसका मतलब होता है 550 से अगर 650 के बीच आपका Credit Score है तो एवरेज है। आप जहां लोन मांगने जाओगे, क्रेडिट कार्ड मांगने जाओगे, वहां जांच परख किया जाएगा और अगर सब तो ठीक ठाक निकला तो हो सकता है मिल जाए, लेकिन चांसेस हैं कि हो सकता है ना भी मिले। 650 से अगर 750 के बीच Credit Score है तो वो अच्छा है, वहां पॉसिबिलिटी लोन मिलने की, क्रेडिट क्रेडिट कार्ड मिलने की, कम इंटरेस्ट रेट पे लोन मिलने की पॉसिबिलिटी ज्यादा है। लेकिन अगर 750 से 900 किसी का है तो ये समझ लो कि आप बैंक के फिर दमाद हो, आपको दमाद की तरह ट्रीट किया जाएगा। आप खाली मिस कॉल मार दो बैंक वालों को, तो उधर से कॉल बैक आ जाएगा और कहेगा भैया कब लोन चाहिए, कितना लोन चाहिए, कहाँ देना है, कहाँ देने के लिए आ जाए बताओ। और आप उनको अपने शमशान घाट पे भी बुला लोगे लोन देने के लिए, वो पैसा का बैग भर के आपको देने के लिए आ जाएंगे एनी टाइम, रात को 2 बजे भी। सिचुएशन ऐसी है। अगर ये Credit Score है तो कैसे जानेंगे अपना, बता रहा हूं अभी। Credit Score का खेल समझ में आ गया। अब पहले ये बात करते हैं चेक कैसे करें मेरा Credit Score, अपना कैसे चेक करें। सिंपल सा फंडा है। इस वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और पिन्ड कमेंट में डाल दिया है, इधर क्लिक करो और ये पेज आपके सामने खुल जाता है। पैसा बाजार डॉट कॉम का मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन्ड कमेंट में दे दिया है, बिल्कुल फ्री है, चवन्नी आपको खर्च करने की जरूरत नहीं है। इधर आप जाओ, your credit score and report absolutely free आपके मोबाइल पे आपको मिल जाता है, बिल्कुल फ्री। इधर आप क्लिक करोगे, आपको आपका नाम, मोबाइल नंबर वगैरह मांगेंगे और आपका Credit Score आपको कुछ ही देर में आपको मोबाइल पे आपको भेज दिया जाएगा, ठीक है। साथ ही आप यहां पर Credit Score तो मिलेगा, आ, किसी भी तरह का आपको लोन चाहिए, हर तरह के लोन्स के ऑप्शंस यहां पर अवेलेबल हैं। आप किसी भी तरह का लोन भी यहां पर अप्लाई करके यहां लोन ले सकते हो। कई बार यह होता है कि हमने Credit Score एक बार तो चेक कर लिया, लेकिन मुझे पता करना है बार बार, तो क्या मैं बार बार आकर के अपना Credit Score चेक करता रहूं? नहीं नहीं नहीं, उसकी भी जरूरत नहीं है। आप यहां पर एक ऑप्शन है, कहां गया वो, ऑल प्रोडक्ट्स Credit Score पर आओ और यहां पर लाइफ टाइम के लिए आपको Credit Score और रिपोर्ट आपके व्हाट्सएप पर हर महीने भेज दिया जाएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट। एक ही बार रजिस्टर करो, हर महीने भेज दिया जाएगा। इसका क्या फायदा है सर? इसका फायदा यह है कि हम डॉक्टर के पास रूटीन चेकअप करवाते हैं ना, क्यों करवाते हैं? कि कल को कोई बड़ी बीमारी आने वाली हो मेरे शरीर में तो मुझे पहले ही पता चल जाए। Credit Score वही है। कल को मान लो आपको किसी बड़े लोन की जरूरत पड़े या बैंक से कुछ हेल्प की जरूरत पड़े, तो वहां तो Credit Score, अच्छे Credit Score की जरूरत पड़ेगी, तो उस वक्त हो सकता है आपका Credit Score खराब हो। तो इसलिए पहले ही मैं रिकमेंड करता हूं कि हर तीन महीने पे आपको अपना Credit Score जरूर चेक करना चाहिए, हर तीन महीने पे, ताकि कुछ गड़बड़ी हो तो समय रहते आपको उसको ठीक करने का मौका मिले। नहीं तो हो सकता है जब लोन या किसी भी बैंकिंग हेल्प की जरूरत पड़े वो आपको मिले ही ना। तो इसलिए हर तीन महीने पर जरूर चेक करो। फ्री है ना, पैसा थोड़ी लगना है। डिस्क्रिप्शन में लिंक हमने दे दिया है, ठीक है। कहां गया? हाँ, free check your credit score और गेट फ्री मंथली रिपोर्ट। व्हाट्सएप पे आपको रिपोर्ट मंथली मिल जाता है और यहां से आप अप्लाई भी, लोन भी कर सकते हो। अब जैसे मेरा रिकमेंडेशन देखो, मैंने यहाँ पे लिख दिया है कि हर तीन महीने पे जरूर आपको Credit Score अपना चेक करना ही चाहिए। आपकी इनकम चाहे पांच सौ रुपया हो, पांच हजार हो, पांच लाख हो, अपना Credit Score जरूर चेक करो, ठीक। अगला, checking again and again impacts credit score. अच्छा हाँ, सवाल यह आता है क्या बार बार Credit Score चेक करने से मेरा cibil score खराब हो सकता है? Credit Score सॉरी खराब हो सकता है? इसका जवाब हां भी है और ना भी है। दो तरह के Credit Score चेक होते हैं, एक होता है सॉफ्ट सॉफ्ट चेक, एक होता है हार्ड चेक। सॉफ्ट चेक क्या होता है? जैसे आप सिबिल Credit Score ये पैसा बाजार से आप चेक कर रहे हो, इसको बोलते हैं सॉफ्ट चेक। इससे कोई इंपैक्ट नहीं होता, आप चाहे सौ बार चेक करो, हजार बार चेक करो, लाख बार चेक करो, कोई इंपैक्ट नहीं होता। लेकिन एक हार्ड चेक होता है। हार्ड चेक क्या होता है? जब आप लोन के लिए अप्लाई करते हो, क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करते हो, तो जिस कंपनी, जिस एजेंसी के पास वो रिक्वेस्ट गई है, वो agency CIBIL score sorry credit score आपका चेक करती है। तो वो एजेंसी जब चेक करती है तो उसको कहते हैं हार्ड चेक। और वहां पे अगर आपका लोन रिजेक्ट हो गया तो रिकॉर्ड में आता है कि भैया ये जब देखो लोन मांगने के लिए आया था और इसका लोन रिजेक्ट हो जाता है, तो आपका Credit Score खराब होने लग जाता है, घटता चला जाता है। तो बार बार हार्ड चेक कराना जरूर आपका इंपैक्ट खराब करता, जरूर आपका Credit Score खराब करता है। लेकिन सॉफ्ट चेक, जैसे पैसा बाजार की मैंने बात करी, कोई फर्क नहीं पड़ता। इनफैक्ट ये अच्छा है, आपको अलर्ट होने का मौका मिलता है, ठीक। अच्छा, benefit of good credit score, क्या फायदे हैं? पहला तो देखो, Instant Loan Approval. आप जिस भी बैंक के पास जाओगे वहां आपका आरती वारती लेकर के स्वागत किया जाएगा, चंदन टीका लगाया जाएगा, फिर बिठा करके प्यार से लड्डू समोसे खिला करके आपको पैसे दिए जाएंगे भरपूर सम्मान के साथ। तो Instant Loan Approval. उसके बाद क्या होता है? Low interest rate.
एक आदमी लाख रुपए कमा रहा है, दूसरा आदमी भी लाख रुपए कमा रहा है। एक आदमी को हो सकता है दस परसेंट पे लोन मिले, लेकिन वही दूसरे आदमी को सेम इनकम होने के बावजूद हो सकता है आठ परसेंट पे लोन मिले। बिल्कुल पॉसिबल है सेम इनकम होने के बावजूद। क्यों, अभी बताऊंगा आगे। तो अगर आपका Credit Score अच्छा है तो आपका इंटरेस्ट रेट भी कम हो जाएगा। कम इंटरेस्ट पे आपको बैंक लोन देगी, ज्यादा नहीं लेगी आपसे। इंस्टेंट क्रेडिट कार्ड अप्रूवल, आप क्रेडिट कार्ड भी अप्लाई करते हो तो भैया वो उसका भी अप्रूवल तुरंत आ जाएगा, और क्रेडिट कार्ड जो मिलेगा उसका लिमिट भी अच्छा मिलेगा। ये बोला ना मैंने, दो लोग सेम इनकम पे, तो एक की पे भले ही आप कम लिमिट मिले, लेकिन दूसरे का Credit Score अच्छा है तो उसका ज्यादा उसको लिमिट मिलेगा। Credit Score depends on, किस किस चीज पर डिपेंड करता है सर? पहली चीज तो रीपेमेंट हिस्ट्री। आपने अगर बैंक से पहले कोई लोन ले रखा या कोई क्रेडिट कार्ड आपका चल रहा है, तो ध्यान देना मेरी बात पे, कोई भी पेमेंट मिस नहीं होना चाहिए। ना ना ना, बिल्कुल नहीं, कभी भी मिस ना करना पेमेंट। दवाई खाना भूल जाना, खाना खाना भूल जाना, लेकिन बैंक का पेमेंट करना मिस नहीं होना चाहिए। या फिर डिलेड पेमेंट, 25 तारीख का डेट है ईएमआई पे करने का या क्रेडिट कार्ड का बिल पे करने का, और 26 तारीख को हम पे कर रहे हैं। आप क्या कहोगे क्या एक ही दिन की तो बात है, एक दिन में क्या चला जाता है? बहुत कुछ चला जाएगा, आपकी इज्जत आबरू सब लेके चला जाएगा, वो सिबिल घटा देगा वो, तो इज्जत आबरू सब गया ना। तो कभी भी डिलेड पेमेंट नहीं। हमें गलतफहमी ये होती है कि क्या हुआ इस महीने पे नहीं कर पाए, अगले महीने इंटरेस्ट लग के आएगा, अगले महीने इंटरेस्ट भी पे कर देंगे तो ठीक है। अगले महीने बैंक आपका इंटरेस्ट तो लेगी लेगी, एक्स्ट्रा पैसा तो लेगी लेगी, साथ में सिबिल खराब अलग से करेगी। और जितना ज्यादा डिले और जितना ज्यादा आपका मिस्ड पेमेंट होता चला जाता है, उतना सिबिल और खराब होता चला जाता है। मतलब बैंक आपको दो तरीके से मारती है, मिस्ड पेमेंट या डिलेड पेमेंट पे। एक तो पेनल्टी लगाएगी, इंटरेस्ट लगाएगी, और cibil score अलग खराब करेगी। ठीक। क्रेडिट लिमिट यूसेज, मान लो क्रेडिट कार्ड पे आपको एक लाख की लिमिट मिली हुई है और पूरा का पूरा एक लाख आप निचोड़ गए एकदम फट से एक ही महीने में, तो मालूम इनको क्या मैसेज जाता है? इनको लगता है ये आदमी एकदम खाली भुक्खड़ बैठा हुआ है, एक लाख की लिमिट दियो पूरा चूस लिया इसने। ऐसा नहीं करना। एक लाख की अगर लिमिट मिली है तो तीस चालीस हजार से ऊपर खर्च मत करो क्रेडिट कार्ड से। सेम वे पचास हजार की लिमिट अगर मिली है तो बीस हजार पंद्रह हजार से ऊपर मत खर्च करो, सिबिल पर इंपैक्ट आता है। ठीक। और अगर ऐसा है कि ज्यादा आपको खर्च करने की जरूरत पड़ती है तो दो क्रेडिट कार्ड बना लो, एक एक लाख वाले, तीस हजार इससे करो, तीस हजार उससे करो, या चालीस हजार इससे करो, चालीस हजार उससे करो, लेकिन एक ही क्रेडिट कार्ड की पूरी लिमिट नहीं निचोड़नी है, सिबिल खराब होता है।
Multiple time loan, credit card apply और रिजेक्ट। जितनी बार क्रेडिट कार्ड अप्लाई करो और रिजेक्ट हो जाए, लोन अप्लाई करो रिजेक्ट हो जाए, हर रिजेक्शन आपका सिबिल इंपैक्ट करता है, हर रिजेक्शन आपका सिबिल खराब करने का काम करता है। तो इससे भी बचना है। अब मेरा सजेशन क्या है कि फालतू में कभी भी लोन अप्लाई मत करो। कई बार मजे लेने के लिए हम कर देते हैं, कह देते हैं सर आ, उधर से बैंक आएगा, एक लड़की एकदम बहुत प्यार से बोलेगी फोन पे, सर आपके तो आ, दो लाख का लोन आ रहा है, फ्री में अप्रूवल मिल रहा है और बहुत कम इंटरेस्ट रेट पे। बोले अच्छा हाँ अप्लाई कर दूं सर, हाँ अप्लाई कर दो कर दो। और उधर उसने अप्लाई, उसने तो झूठ बोला ना, उसका सेल्स टारगेट था, उसका टारगेट इतना ही था कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को कॉल करो और अप्लाई करवाओ उससे लोन, उसका ये टारगेट था। तो इसने प्यारी प्यारी बातें करके आपको बेला फुसला लिया और आपने अप्लाई कर दिया और हो गया रिजेक्ट। उस लड़की का तो कुछ नहीं गया, उसका तो इंसेंटिव बन गया, लेकिन आपका सिबिल हो गया खराब। तो ऐसा भी नहीं करने का, फालतू में लोन अप्लाई नहीं करने का, जब जरूरत हो तब भी करने का, ठीक है। इतना ही था क्या? हाँ इतना ही भैया। तो ये थी पूरी कहानी लोन की, Credit Score की। कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, और फ्री में सिबिल, फ्री में क्रेडिट स्कोर चेक करने का लिंक हमने पैसा बाजार का डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दे दिया है, वहां से चेक कीजिए। कुछ ना समझ में आया, कुछ क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, हम आगे किसी ना किसी सेशन में आपके सवाल जरूर ले ही लेते हैं। आपको पता है कमेंट का रिप्लाई भले ही नहीं कर पाता हूं, लेकिन पढ़ता मैं सारे कमेंट हूं आपके।